जय हिंद प्यारे मित्रों, आपके अपने YouTube channel RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम सभी लोग पिछले क्लास पे हम लोग बात किए थे, क्या कहते हैं, सेंटर्स के बारे में, centres and careers, centres and carrier के बारे में हमने बात किया था। तो हमने जो है सेंटर्स पर डिस्कशन किए थे कि हमारे कितने टाइप्स के सेंटर्स होते हैं। तो जो हमने पहले सेंटर की बात की बात किया तो हमारे जो है साधारण सेंटर, साधारण सेंटर की पहले हमने क्या बात किया था, साधारण सेंटर। कौन सा सेंटर था? साधारण सेंटर। तो जो हमारा साधारण सेंटर होता है, इसका जो पॉइंट एंगल होता है यह क्या कहते हैं, सिक्सटी डिग्री, साठ साठ डिग्री, पचहत्तर डिग्री या क्या कहते हैं जो है नाइन्टी डिग्री जो है साधारण सेंटर का पॉइंट एंगल रखा जाता है। नेक्स्ट दूसरा हमने बात किया था जो है रिवर्स सेंटर। कौन सा सेंटर? रिवर्स रिवर्स सेंटर के बारे में हमने बात किया था। जो हमारे सेंटर्स होते रिवर्स सेंटर। उसके बाद हमने बात किया तीसरा नंबर जो था हमारा half centre, half centre, half centre के बारे में हमने बात किया। एक फिर हमने बात किया था जो है क्या कहते हैं फोर नंबर पर हमने बात किया था बाल सेंटर के बारे में। बाल सेंटर का हम लोग प्रयोग कहाँ करते हैं, आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक भी दे दिया जाएगा, वहाँ से जाकर को जो है वीडियो को जो है देख सकते हैं। नेक्स्ट हमारा पांचवा नंबर था था टिप्ड सेंटर। कौन था? Tipped centre. Next six number पर हमने बात किया था घर्षण रहित सेंटर। कौन सा सेंटर था? घर्षण रहित सेंटर। उसके बाद हमने बात किया था पाइप सेंटर। सेवन नंबर पर बात किया था क्या, पाइप सेंटर। ये जो हमारा पाइप सेंटर जो है किस प्रकार से जो है वर्क करना था। आज जो है हम अपनी क्लास को जो है स्टार्ट करते हैं। तो आज हम लोग जो है बात करने वाले हैं रेस्ट के बारे में बात कर रहे हैं। तो हमारे जो रेस्ट्स होते हैं, रेस्ट्स क्या होता है, इस पर जो है हम लोग डिस्कशन करने करते हैं। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगे तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। रेस्ट के बारे में बात करते हैं। जब लेथ मशीन पर लंबी शाफ्टों की टर्निंग की जाती है, अगर हम क्या करते हैं जो लंबी शाफ्ट या लंबी राड होती है, इस प्रकार से मान लीजिए अगर हमारी लेथ मशीन पर कोई भी क्या कहते हैं लेंथ लेथ मशीन पर हम लोग जो है अगर मान लीजिए ये इतनी लंबी रॉड रॉड है या शाफ्ट है, इस, इसको क्या करना है हमें जो है टर्निंग करना है। क्या करना है? टर्निंग करना है। टर्निंग करना है तो वे अपने भार तथा कटिंग टूल द्वारा पकड़ने वाले बलों के कारण टेढ़ी हो जाती है। इस पर जो हम क्या कहते हैं जो टर्निंग ऑपरेशन करते हैं या इसके जो लंबी अगर क्या कहते हैं लंबी सॉफ्ट रहती है तो इसमें क्या होता है कि जो टेढ़ी हो जाती है, इस पर जो कटिंग ऑपरेशन जो हम कटिंग ऑपरेशन करने के तो उसके जो इसकी रॉड का जो सॉफ्ट होगा, सॉफ्ट का भार और जो टर्निंग के जो टेढ़े टेढ़ी हो जाती है, इससे संपूर्ण लंबाई में एक ही व्यास प्राप्त नहीं होता। इससे क्या होता है कि हमें मान लीजिए चौदह पॉइंट चौदह पॉइंट चौदह का जो है व्यास बनाना है, इसका जो है ओडी जो इसकी होगी लेंथ की, इसकी क्या होगी चौदह होगी। तो यह क्या होगा कि हर जगह जो है एक ही साइज लंबाई जो है प्राप्त नहीं होती। इस समस्या के समाधान के लिए रेस्ट का प्रयोग किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जो हम रेस्ट का प्रयोग करते हैं, रेस्ट का प्रयोग करते हैं जो लंबी शाफ्ट होती है उनको जो है सहारा देने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि रेस्ट का प्रयोग जो है करते हैं। जब कार्यखंड की लंबाई उसके व्यास का दस गुना या अधिक हो तो तब रेस्ट का प्रयोग करना चाहिए। हम क्या करते हैं, जो रेस्ट का प्रयोग हम तब करना चाहिए जब कार्यखंड की लंबाई, ये मान लीजिए वर्क पीस की ये क्या है लंबाई है, उनके व्यास की जो क्या होता है कि इसका जो ओडी होगा व्यास दस गुना या अधिक हो तब रेस्ट का प्रयोग करते हैं। जो कार्यखंड की लंबाई से क्या होता है कि दस गुना अगर व्यास है तो हमें क्या कर, जितनी लंबाई उससे दस गुना जो है व्यास है उसका, तो हमें क्या करना चाहिए कि रेस्ट का प्रयोग करना चाहिए। रेस्ट में एडजस्टेबल जबड़े होते, जो रेस्ट होता है रेस्ट में क्या होता है कि एडजस्टेबल जबड़े होते जो कि कटाई बल, अगर हम क्या करते हैं कटिंग कर रहे हैं तो कटिंग जो बल लगेगा, कटिंग बल, कटिंग फोर्स तथा कार्यखंड के भार, जो वर्क पीस का जो भार होगा भार के विरुद्ध सहारा देता है। क्या करता है कि रेस्ट क्या करता है कि जो भार को जो है जो रेस्ट होगा उसको क्या करता है, जो हमारा वर्क पीस होता है उसको क्या करता है कि सहारा देता है। रेस्ट दो प्रकार की होती है। रेस्ट हमारी कितने प्रकार की होती है, टू टाइप्स की जो हमारी रेस्ट होती हैं, two types two types of rest. Rest कितने प्रकार की होती है, टू प्रकार की होती है। तो हमारा पहला कौन सा है, स्टडी रेस्ट। स्टडी रेस्ट पहला हमारा कौन सा है, स्टडी रेस्ट, और दूसरा हमारा कौन सा है, follower rest. Follower rest. Rest हमारे कितने टाइप्स के होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं। पहला होता है हमारा स्टडी रेस्ट, दूसरा होता है हमारा फॉलोअर रेस्ट। तो हम जो है स्टडी रेस्ट के बारे में बात करते हैं। स्टडी स्टडी रेस्ट के बारे में स्टडी रेस्ट के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो जो है हमारा स्टडी रेस्ट क्या होता है, आपको जो है ड्राइंग के माध्यम से ये जो है मेंशन करवा देते हैं। ये हमारा ड्राइंग में जो देख रही है हमारा क्या है स्टडी रेस्ट है। स्टडी रेस्ट में क्या कहते हैं, इसमें जो क्या कहते हैं हम, इसमें ये क्या कहते हैं, इसमें जो है वो जॉब जो है हमारे इस होल के माध्यम से जो है आर पार जो है क्लैंप किया जाता है। यह क्या है हमारा स्क्रू, ये हमारा क्या है लॉक नट, यही क्या हमारा वर्क पीस, ये हमारे क्या है ये ये हमारा क्या है जा, ये हमारा क्या है पिन है, बोल्ट है। तो आइए हम लोग बात करते हैं स्टडी रेस्ट के बारे में। स्टडी रेस्ट के बारे में हम लोग बात करते हैं। स्टडी रेस्ट लेथ बेड पर एक ही स्थान पर स्थिर रहकर जॉब को सहारा देता है। जो लेथ मशीन होती है, अब क्या करते हैं, जो स्टडी रेस्ट होता है, स्टडी रेस्ट में जो लेथ मशीन होती है, लेथ मशीन पर क्या करता है, एक ही स्थान पर, एक ही स्थान पर मान लीजिए लेथ मशीन का बेड है, जिस स्थान पर हम लगा देंगे उसी स्थान पर क्या करता है कि यह जॉब को जो है सहारा देता है, इसीलिए इसे स्टडी रेस्ट कहते हैं। एक स्थान पर सहारा देने वाले को हम लोग क्या कहते हैं, स्टडी रेस्ट कहते हैं। इसके नीचे का आधार कास्ट आयरन का बना बनाया जाता है। जो स्टडी रेस्ट होता है, स्टडी रेस्ट का जो नीचे वाला भाग होता है, निचला हिस्सा, ये ये जो निचला भाग होता है, ये आप देख सकते हैं, ये ये वाला भाग हमारा क्या होता है कि यह जो है कास्ट आयरन का जो है बनाया जाता है। जो स्टडी रेस्ट का स्टडी रेस्ट का जो निचला वाला भाग होता है, यह कास्ट आयरन का जो है बनाया जाता है। ऊपर के आधार के आधार में नीचे की ओर लगे बेड के अनुरूप ही मार्ग बने होते हैं। इसमें क्या होता है कि जिस प्रकार से हमारे लेथ मशीन के बेड में मार्ग बने होते हैं, ये देख सकते हैं, ये इस प्रकार से जो लेथ मशीन के बेड में हमारे मार्ग बने होते हैं, उसी प्रकार से क्या होता है कि हमारे स्टडी रेस्ट में भी जो है मार्ग बने रहते हैं, मार्ग या पथ या रास्ता जो है बने रहते हैं। इन मार्गों के कारण इसे आधार पर सरका कर कहीं भी ले जाकर फिट किया जा सकता है। जो हमारा बेस होता है, बेस जो आधार होता है, उस पर जो लेथ मशीन का जो आधार होता है, ये इसका जो स्टडी रेस्ट का, इसको हम किसी भी जगह पर खिसका कर जो है सेट कर सकते हैं। इसके तीनों जबड़ों को कार्यखंड के अनुसार स्क्रूओं की सहायता से एडजस्ट किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जो स्टडी रेस्ट होता है, स्टडी रेस्ट में हमारे कितने जबड़े होते हैं, ये तीन जबड़े होते हैं, एक ये जबड़ा है, एक ये, एक ये, ये तीन जबड़ा होता है। ये स्क्रू के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, इसको जो स्टडी रेस्ट को जो जा होते हैं इसको जो है फिक्स करते हैं। क्रिया के अंतर्गत जबड़ों को के सिरे कार्यखंड की आवश्यक रेस्ट तथा घूमने के लिए खुली सतह प्रदान करते हैं। इसमें क्या होता है कि जो क्रिया के अंतर्गत जो जबड़े के सिरे, ये जबड़े का क्या है हमारा, ये जो जबड़ा के क्या है सिरा है, जो जबड़े के सिरे होते हैं यह क्या करते हैं, सिरे कार्यखंड को जो वर्क पीस होती है, कार्यखंड बोला जाए तो हमारा जो है वर्क पीस, इसमें क्या है, ये हमारा वर्क पीस की आवश्यक रेस्ट तथा घूमने के लिए खुली सतह प्रदान करते हैं। इसमें क्या होती है कि खुली सतह प्रदान करते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारा जो वर्क पीस होता है वह क्या करता है कि मूवमेंट करता है। इसका उपयोग करके टेल स्टॉक वाले सिरे पर फेसिंग या ड्रिलिंग प्रक्रिया की जा सकती है। जो हमारा क्या कहते हैं, जब स्टडी रेस्ट का प्रयोग करेंगे, स्टडी रेस्ट का प्रयोग करने से हम क्या करते हैं, जो टेली स्टॉक होता है लेथ मशीन की जो राइट हैंड की ओर होता है, क्या होता है हमारा टेली स्टॉक होता है। टेली स्टॉक के माध्यम से हम लोग क्या कर सकते हैं, फेसिंग या ड्रिलिंग प्रक्रिया जो है कर सकते हैं। यह है जो हमारा इस प्रकार से जो स्टडी रेस्ट जो हमारा वर्क करता है, ये होता है हमारा जो है स्टडी रेस्ट। नेक्स्ट है हमारा दूसरा पॉइंट है, दूसरा हमारा कौन सा है, फॉलोअर रेस्ट। दूसरा हम लोग बात करते हैं फॉलोअर रेस्ट। फॉलोअर रेस्ट के बारे में हम लोग बात करते हैं।
फॉलोअर रेस्ट ये हमारा जो है ड्राइंग के माध्यम से भी आपको देख सकते हैं, ये हमारा कैसा है, फॉलोअर रेस्ट है। फॉलोअर रेस्ट इसमें क्या होता है कि जो वर्क पीस होता है, ये हमारा वर्क पीस है। इसमें क्या है, ये हमारी जो लंबी रॉड है ये हमारी क्या है, वर्क पीस है, ये हमारा क्या है, फॉलोअर रेस्ट है। आइए इस पर हम लोग चर्चा करते हैं, फॉलोअर रेस्ट के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं कि हमारा जो है फॉलोअर रेस्ट जो है क्या होता है। फॉलोअर रेस्ट, यह फॉलोअर रेस्ट लेथ की कैरिज के साथ कैरिज के सैडल पर लगाया जाता है। जो लेथ मशीन होता है, लेथ मशीन का जो कैरिज कैरिज होता है, कैरिज के सैडल, जो कैरिज का क्या होता है कि सैडल होता है, ये देख सकते हैं, ये हमारा क्या है, कैरिज, ये पूरा वाला हिस्सा क्या है, कैरिज, ये इधर वाला हिस्सा क्या हो, सैडल। जो सैडल होता है उसी पर क्या करते हैं, लगाया जाता है। फॉलोअर रेस्ट को हम लोग क्या कहते हैं कि सैडल पर जो है लगाते हैं, अतः यह कैरिज के साथ चलता है। अगर हमारा जो कैरिज अगर मूवमेंट करेगा, जो हमारे लेथ मशीन के कैरिज होता है, कैरिज क्या होता है कि लेफ्ट राइट जो है मूवमेंट करता है, तो यह कैरिज के माध्यम से जो अगर कैरिज हमारा हेड स्टॉक की तरफ जाएगा तो हमारा फॉलोअर स्टडी भी जो है क्या करे, रेस्ट भी क्या करेगा, हेड स्टॉक की ओर जाएगा। अगर हमारा यह टेल स्टॉक की तरफ कैरिज जाएगा तो हमारा जो है फॉलोअर रेस्ट भी क्या करता है, टेल स्टॉक की तरफ आएगा। कार्यखंड क्या कहते हैं, कार्यखंड पर अनुदैर्ध्य भरण, लॉन्गिट्यूडनल फीड, क्या कहते हैं, कार्यखंड पर लॉन्गिट्यूडनल फीड के साथ के समय टूल को इस प्रकार सेट किया जाता है। इसमें क्या होता है कि टूल को इस प्रकार सेट किया जाता है। अगर हम क्या कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल फीड बोला जाए, जब लॉन्गिट्यूडनल फीड हम लोग किसके माध्यम से देते हैं, कैरिज, कैरिज लॉन्गिट्यूडनल फीड कहते हैं। अगर कैरिज हमारा जो है टर्निंग ऑपरेशन करते हुए हेड स्टॉक की ओर आता है, किसकी तरफ से जाता है, हेड स्टॉक, हेड स्टॉक, तो यह क्या होता है कि हमारा जो है लॉन्गिट्यूडनल फीड होती है। लॉन्गिट्यूडनल इस प्रकार से सेट किया जाता है कि जबड़े सदैव टूल के सामने व ऊपर रहे। इसमें क्या होता है कि जो टूल होता है, टूल के टूल जो है हमारा क्या करें कि जो जबड़े होते हैं उसके जो है सामने या ऊपर रहते हैं। इस प्रकार कटिंग प्रक्रिया के दौरान कार्यखंड को लगातार सपोर्ट प्राप्त होती है। इससे क्या होता है कि जो वर्कपीस होता है, वर्कपीस को क्या होता है कि हमारी कंटिन्यूटी जो है सपोर्ट प्राप्त होती है। इसमें भी तीन जबड़े होते हैं, जो फॉलोअर स्टडी रेस्ट होते हैं, इसमें क्या होता है कि हमारे तीन जबड़े होते हैं। ये आप ड्राइंग के माध्यम से देख सकते हैं, ये एक जबड़ा, ये हमारा एक, दो, ये हमारा तीन, ये तीन जबड़े जो है होते हैं। इसमें क्या होता है कि तीन जबड़े होता है, इस जिनका उपयोग परिष्कृत टर्निंग, फिनिशिंग टर्निंग के लिए जो है किया जाता है। क्या किया जाता है, फिनिशिंग टर्निंग के लिए जो है किया जाता है। रेस्ट हमारे जो है कितने टाइप्स के होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं। हमारा पहला जो होता है हमारा स्टडी रेस्ट होता है। स्टडी रेस्ट में चार जबड़े होते हैं। यह क्या होता है कि एक ही स्थान पर जो है क्लैम्प करके प्रयोग किया जाता है। लेकिन जो फॉलोअर स्टडी फॉलोअर रेस्ट होता है, फॉलोअर स्टडी में क्या होता है कि हमारे तीन जबड़े होते हैं। इसमें क्या करता है कि टूल के साथ, कैरिज के साथ क्या करता है, मूवमेंट करता है। इसको कहाँ फिट किया जाता है, सैडल पर जो है फिक्स किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा, अगले बात करते हैं thread chasing dial. Thread chasing dial के बारे में हम लोग बात करते हैं कि जो हमारा थ्रेड चेसिंग डायल होता है यह क्या होता है। ये आप जो है ड्राइंग के माध्यम से भी देख सकते हैं। यह हमारा क्या है, थ्रेड चेसिंग डायल। आइए हम लोग डिस्कशन करते हैं थ्रेड चेसिंग डायल के बारे में हम लोग डिस्कशन करते हैं। अगर हमारा वीडियो आप सभी को जो है अच्छा लगे तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। आइए हम लोग बात करते हैं थ्रेड चेसिंग डायल के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो हमारा जो थ्रेड चेसिंग डायल होता है यह क्या होता है। Thread chasing dial leg carriage के का एक ही एक भाग है। यह क्या कहते हैं, जो लेग कैरिज होता है कैरिज का एक भाग है जिसका उपयोग थ्रेड काटते समय किया जाता है। यह क्या किया जाता है, जो थ्रेड चेसिंग डायल होता है यह जो है कैरिज का ही एक हिस्सा है। यह क्या करते हैं, जो इसका प्रयोग हम लोग जो थ्रेड करते हैं, अगर मान लीजिए कोई रॉड है, रॉड पर क्या कर रहे हैं हम जो है थ्रेडिंग ऑपरेशन कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं हम लोग जो है थ्रेडिंग ऑपरेशन करने के लिए जो है किया जाता है। इसके द्वारा विभक्त ढिबरी को बार बार चूड़ी के एक ही स्थान पर इंगेज किया जाता है। इसमें क्या होता है कि एक लीवर लगा रहता है कैरेज में, इसको क्या कहता है, चूड़ी के जो चूड़ी के एक ही साथ इंगेज किया जाता है। क्या करता है, इसको हम लोग जो है एक बार इंगेज कर देते हैं, जब तक हमारी चूड़ी कट नहीं जाती तब तक इसको जो है डिसएंगेज नहीं करते हैं। जिस पर चूड़ी प्रारंभ की गई थी, जिस स्थान पर अगर मान लीजिए हमारा ये सॉफ्ट है, इस रॉड है, इस पर क्या कर रहे हैं हम थ्रेडिंग ऑपरेशन कर रहे हैं। अगर हम इसको थ्रेड को जो यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं तो हम लोग क्या कर रहे हैं, जो थ्रेडिंग इसको जो लीवर होता है लीवर को हम इसी स्थान पर जो है इंगेज करेंगे इंगेज करेंगे। यह डायल लीड स्क्रू के साथ तब तक घूमता रहता है। यह क्या कहता है, जो रॉड होता है डायल लीड स्क्रू के साथ तब तक घूमता रहता है जब तक कि स्प्लिट नट को नहीं जोड़ा जाता। इसमें क्या होता है कि स्प्लिट नट को जो कैरिज होता है कैरिज में एक स्प्लिट नट होता है, स्प्लिट नट को जो है तब तक नहीं नहीं जोड़ा जाता जब चूड़ी कटाई प्रारंभ होती। क्या होता है, जब हमारा थ्रेडिंग ऑपरेशन जो है प्रारंभ हो जाता है प्रारंभ हो जाता है तो डायल पर निशान बनने लगते हैं। यह क्या होता है कि जो डायल लगा होता है उस पर क्या होते हैं कि निशान बनने लगते हैं। पहले कट के पश्चात दूसरे सिरे दूसरे तीसरे व अन्य सभी कट डायल पर उसी निशान के अनुसार अनुसार स्लिप्ड नट को इंगेज करके लगाया जाता है। अगर क्या कहते हैं हमारा टूल जो है एक ही थ्रेड, अगर इस प्रकार से जो हमारा थ्रेडिंग ऑपरेशन हो रहा है एक ही स्थान पर, यह क्या होगा कि एक ही स्थान पर होगा तभी जो हमारा सही रहेगा। अगर क्या कहते हैं अगर हम इसको डिसएंगेज कर देंगे, जो लीवर हमारे इसको डिसएंगेज कर देंगे, इसकी सेटिंग फिर से करेंगे तो यह क्या होगा कि हमारे थ्रेडिंग जो है थ्रेडिंग को मिलाने के लिए मिलाना पड़ेगा, तभी जो हम फिर से जो है थ्रेडिंग कर सकते हैं। जब स्प्लिट नट को जोड़ देते हैं, क्या करते हैं कि स्प्लिट नट को जोड़ देते हैं तो डायल घूमना बंद कर देता है। डायल जो है हमारा क्या होता है घूमना बंद कर देता है। डायल को चाल एक वर्ग गियर के द्वारा लीड स्क्रू से मिलती है। इसमें क्या होता है कि जो चाल मिलती है डायल को एक वर्ग गियर, इसमें क्या होता है कि एक वर्ग गियर होता है, एक वर्ग गियर के माध्यम से क्या होते हैं कि लीड स्क्रू को क्या करती है कि चाल मिलती है। वाहक के सापेक्ष चिन्हों की स्थिति के लिए चालक पर एक निर्देश रेखा रेफरेंस लाइन भी खुद ही होती है। इसमें क्या कहते हैं कि जो है कैरिज, ये हमारा जो है कैरिज होता है, ये लीड स्क्रू है। वर्म गियर, ये क्या होता है कि वर्म गियर, ये हमारा क्या है डायल कैरिज डायरेक्शन लाइन किस डायरेक्शन में जो हमारा चल रहा होता है। ये हमारा जो होता है थ्रेडिंग थ्रेड चेसिंग डायल, ये हमारा क्या होता है कि यह जो हमारा थ्रेड चेसिंग डायल, इस प्रकार से जो हमारा जो है थ्रेड चेसिंग डायल जो वर्क करता है। आगे हम लोग बात करते हैं, अगला हमारी अगली हेडिंग है स्टॉप्स। स्टॉप्स के बारे में हम लोग बात करते हैं कि जो हमारा स्टॉप्स होता है यह क्या होता है। आइए हम लोग बात करते हैं स्टॉप्स के बारे में। स्टॉप्स स्टॉप्स जब एक से अधिक संख्या में किसी वस्तु विशेष का उत्पादन करना होता है, क्या होता है कि जब हम एक से एक अगर कोई वस्तु का, जब स्टॉप्स का क्या मतलब होता है, अगर हमें क्या करना है कि एक, मान लीजिए एक ये वस्तु है, एक ये वस्तु है, एक वस्तु है, एक से ये एक वस्तु है, प्रथम वस्तु है, प्रथम वस्तु से क्या करता है कि विशेष का उत्पादन, अगर हम एक वस्तु से जो अनेक वस्तुओं का जो उत्पादन करना होता है तो मशीन पर कार्यखंड बार बार नाप लेने से बचने के लिए स्टॉप्स का प्रयोग करते हैं। अगर क्या करना है कि हमें जो है बार बार जो उसी ऑपरेशन तक, अगर मान लीजिए हम कोई भी ऑपरेशन कर रहे हैं, यहाँ तक आना है, ये सॉफ्ट हमारी इतनी लंबी है, इतनी लंबी, ये हमारा क्या है हेड स्टॉक में क्लैंप, हमें मान लीजिए यहाँ तक टर्न करना है तो हम क्या करेंगे एक स्टॉप लगा देंगे। स्टॉप लगा देने पर ये जो टूल हमारा जो है इससे आगे जो है नहीं जाएगा। इसी को हम लोग क्या करते हैं स्टॉप्स कहते हैं। स्टॉप्स को एक बार किसी चाल के लिए सेट करने पर क्या होता है कि कोई भी चाल होता है उस पर सेट करने पर वह उस चाल पर परिसीमन लिमिटेशन कर दे देता है। इसमें क्या होता है कि लिमिटेशन होता जाता है कि इसमें लिमिट फिट हो जाती है, इसके अकॉर्डिंग जो हम इससे आगे जो हम नहीं चलेगा। क्रिया के अंतर्गत जब कैरिज स्टॉप्स, क्या होता है कि जब कैरिज स्टॉप्स पर आ जाती है तो वह स्वयं रुक जाती है। जब क्या होता है कि हमारा जो कैरिज जो है स्वयं स्टॉप पर आ जाती है, उस स्टॉप से जो लिमिट होती है तो वह क्या करती है कि चलना जो है बंद कर देती है। उन्हें सामान्यतः लेथ बेड पर एप्रन के नीचे लगाया जाता है। क्या होता है कि ये स्टॉप्स जो है एप्रन के नीचे जो है लेथ मस लेथ बेड के जो एप्रन होता है एप्रन के नीचे जो है लगाया जाता है। लेथ मशीन पर टेरेट स्टॉप्स, इंडिकेटर्स स्टॉप्स, क्या होता है कि लेथ मशीन पर क्या होता है turret stops, indicator stops, auto stops या डायल इंडिकेटर स्टॉप्स का प्रयोग करते हैं। जो लेथ मशीन होती है, लेथ मशीन पर कौन कौन से हम स्टॉप्स का प्रयोग करते हैं? Turret stop, indicator stops, auto stops, dial indicator stops का प्रयोग जो है करते हैं। मिलिंग मशीन तथा ग्राइंडिंग मशीन पर टेबल की चाल को दिशा में बदलने के लिए स्टॉप्स का प्रयोग किया जाता है। जो मिलिंग मशीनें होती है उस पर जो पर भी क्या करते हैं, जो चाल होती है चाल की दिशा को बदलने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, स्टॉप्स का प्रयोग करते हैं। आगे हम लोग बात करते हैं जो हमारी अगली हेडिंग है अटैचमेंट के बारे में हम लोग बात करते हैं। अटैचमेंट अटैचमेंट के हम लोग डिस्कशन करते हैं कि जो हमारा अटैचमेंट होता है लेथ मशीन पर जो हम अटैचमेंट का प्रयोग करते हैं, यह हमारे क्या होता है कि अलग अलग अटैचमेंट का जो हम लोग प्रयोग करते हैं। आइए कि हम लोग बात करते हैं अटैचमेंट। अटैचमेंट पर बात करते हैं तो यह अटैचमेंट होता क्या है, जैसा कि हम ध्यान कर चुके हैं, क्या कर चुके हैं, ध्यान कर चुके हैं। लेथ मशीन पर एक कटिंग टूल द्वारा टर्निंग ऑपरेशन किया जाता है कि जो लेथ मशीन होती है लेथ मशीन पर हम एक टूल के माध्यम से क्या करते हैं कि टर्निंग ऑपरेशन या फेसिंग ऑपरेशन जो है कर सकते हैं। इस टर्निंग ऑपरेशन के द्वारा हमें स्टेप्स टर्निंग, क्या steps stepped turning, facing, threading, drilling, reaming को आदि प्रक्रिया लेथ पर कर सकते हैं। हम लेथ पर कौन सी ऑपरेशन कर सकते हैं, step turning, facing, threading, drilling, reaming आदि ऑपरेशंस आदि प्रक्रिया जो है आदि ऑपरेशंस जो हम लोग कर सकते हैं। परंतु कुछ प्रक्रियाएं जैसे ग्राइंडिंग, कुछ ऑपरेशंस ऐसे होते हैं जो ग्राइंडिंग, मिलिंग अथवा रिवॉल्विंग आदि लेथ पर बिना विशेष अटैचमेंट का प्रयोग किए नहीं हो हो सकती। क्या होते हैं कि जो अटैचमेंट होते हैं इनका प्रयोग जो है जैसे ग्राइंडिंग में ग्राइंडिंग, मिलिंग, रिवॉल्विंग आदि लेथ मशीन पर बिना विशेष अटैचमेंट प्रयोग किए नहीं हो सकते हैं। इसका क्या कहते हैं, एक विशेष अटैचमेंट का प्रयोग करना है होता है। ऐसी प्रक्रिया प्रक्रियाएं करने के लिए लेथ पर अलग से एक युक्ति प्रयोग की जाती है। लेथ मशीन पर अटैचमेंट का इस प्रक्रिया की क्या होता है कि एक ऐसी युक्ति का प्रयोग किया जाता है, इसे ही अटैचमेंट कहा जाता है। इसे ही हम लोग क्या करते हैं, अटैचमेंट कहते हैं। साधारणतः अटैच निम्न अटैचमेंट लेथ मशीन पर प्रयोग किए जाते हैं। लेथ मशीन पर हमारे क्या होते हैं कि कौन कौन से अटैचमेंट का जो है प्रयोग किया जाता है। फर्स्ट जो हमारा अटैचमेंट, पहला अटैचमेंट है, फर्स्ट अटैचमेंट के बारे में बात करते हैं। तो जो हमारा पहला अटैचमेंट हम लेथ मशीन पर प्रयोग करते हैं, तो हमारा पहला अटैचमेंट कौन सा है, रिवॉल्विंग अटैचमेंट। कौन सा attachment, relieving attachment, relieving attachment, relieving attachment. पहला हमारा कौन सा, रिवीलिंग रिलीविंग अटैचमेंट। नेक्स्ट है हमारा जो है कापिंग और कंट्रोलिंग अटैचमेंट। दूसरा हमारा कौन सा अटैचमेंट है? Copying, C O P Y I N G, copying और controlling, C O N T R O U R I N G, controlling attachment attachment. Next है हमारा तीसरा जो है स्फेरिकल सरफेस अटैचमेंट। तीसरा नंबर हमारा कौन सा अटैचमेंट है? तीसरे अटैचमेंट की हम लोग बात करते हैं तो हमारा कौन सा spherical, S P H E R I C A L, spherical surface, S U R F A C E attachment, spherical attachment, spherical attachment. Next है हमारा जो है चौथा नंबर कौन सा अटैचमेंट है? टेपर टर्निंग अटैचमेंट। कौन सा? Taper turning turning attachment attachment. Next है हमारा जो है पांचवा नंबर कौन सा है हमारा? Milling attach number. Five number की बात करते हैं तो हमारा कौन सा अटैचमेंट है? मिलिंग अटैचमेंट अटैचमेंट। हमारा जो है क्या है पांच नंबर हमारा कौन सा है? Milling attachment. Next है हमारा जो है ग्राइंडिंग अटैचमेंट। कौन सा? सिक्स नंबर हमारा कौन सा अटैचमेंट है? Six number grinding, G R I N D I N G, grinding attachment, A double T A C H A M E N T. Next है हमारा जो है ग्राइंडिंग अटैचमेंट। ये सभी जो है हमारे क्या होते हैं कि अटैचमेंट, इतने अटैचमेंट का जो है हम लोग क्या करते हैं लेथ मशीन पर जो है इतने सारे अटैचमेंट का प्रयोग करते हैं। इन सभी अटैचमेंटों के बारे में हम लोग जो है डिस्कशन करेंगे। ये हमारे जो अटैचमेंट होते हैं ये किस प्रकार से जो है वर्क करते हैं, इनकी वर्किंग विधि क्या होती है, ये सारे अटैचमेंट जो हमारे इसकी वर्किंग विधि कौन सी होती है। जो हमारा पहला अटैचमेंट होता है यह कौन सा है? रिलीविंग अटैचमेंट, कॉपिंग या controlling attachment, spherical surface attachment, taper turning attachment, milling attachment, grinding attachment. इतने सारे अटैचमेंट का हम लोग जो है लेथ मशीन पर जो है प्रयोग करते हैं। तो हम लोग जो है नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो है इन सभी अटैचमेंट के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। ये सभी अटैचमेंट जो है हमारे किस प्रकार से जो है वर्किंग करते हैं, इसकी वर्किंग विधि क्या होती है, इसकी क्रियाकलाप क्या होती है, ये सभी अटैचमेंट की जो है वर्किंग विधि के बारे में हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप या फेसबुक पेज से फेसबुक पेज से ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहां से जाकर जो है हमारे फेसबुक ग्रुप, वो टेलीग्राम ग्रुप व व्हाट्सएप ग्रुप को जो है ज्वाइन कर सकते हैं। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।